आज हम बनाएँगे करारी करारी आलू की टिक्की। इसके लिए मैंने बॉयल आलू लिए हैं चार। ये चार बॉयल आलू ले लिए मैंने। इसे ग्रेट कर लूँगी कद्दूकस से। इन्हें मैंने कद्दूकस कर लिया। और इसमें डालूँगी थोड़ा सा नमक। नमक हमें थोड़ा सा डालना है। और एक चम्मच डाला है मैंने कॉर्नफ्लोर, अरारोट। एक चम्मच हम डाल देंगे चावल का आटा। इसको मिलाएँगे। हमें दो तीन मिनट तक अच्छे से मिलाना है, एक बहुत अच्छा सा डो बना देना है इसका। दो तीन मिनट लगेगा इसमें। ये देखिए, एक अच्छा सा डो बन जाएगा। अब इसमें स्टफिंग जो भरेंगे हम, वो बनाएँगे। इसमें बॉयल मटर लिए मैंने और एक हरी मिर्च काटी है बारीक और इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा पनीर डालेंगे इसमें। थोड़ा सा इसमें नमक डालेंगे और इसे मिला लेंगे। ये हमारी स्टफिंग बन गई। आलू के जो मैंने पेड़े हैं, इसे पेड़े बना लिए हैं। इसे फ्लैट करेंगे, प्रेस करेंगे हाथों से और इसमें स्टफिंग भरेंगे। स्टफिंग हमने भर दी है इसे। इसे फोल्ड कर देंगे हम। एक टिक्की का शेप दे देंगे हम इसे। ऐसी मैंने सब बना लिए हैं। अब गरम ऑयल में हम फ्राई करेंगे। सेलो फ्राई करना है हमें इसे। मैंने तवे पे थोड़ा तेल डाल दिया है और इसे फ्राई करूँगी इसमें। ये जो टिक्की है बहुत क्रिस्पी बनती है। इसे मैं पलट दूँगी और ये टिक्की खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। इन्हें मैंने पलट दिया है।
इसे फिर से हम पलट के फिर सेक लेंगे। अब मैंने दोनों तरफ़ से अच्छे से सेक लिया है तो अब मैं इसका ऑयल जो है एक्स्ट्रा वो निकाल लूँगी और इसको मैं ऐसे कर दूँगी। अब इसे हम प्रेस करके इसे वो करेंगे टिक्की को। तो मैंने गिलास से प्रेस किया है और ऐसे करके हम फिर सेक लेंगे तवे पे। और करारी और क्रिस्पी टिक्की बनके हमारी तैयार हो जाएगी। अब इसको हम प्लेट में सर्व करेंगे। अब इसमें हम डालेंगे मीठी दही। अब हम इसमें डालेंगे खट्टी मीठी चटनी और इसमें डालेंगे हम ग्रीन चटनी। इसमें बारीक कट करके मैंने ऑनियन है वो डालूँगी इसमें। अब हम इसमें डालेंगे मसाला। मसाले में मैंने भुना हुआ जीरा पाउडर डाला है इसमें, चाट मसाला डाला है, नमक डाला है और देगी मिर्च डाली है और कूटी हुई लाल मिर्च डाली है इसमें। और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी टिक्की बनी है। मैं अभी इसे खा के दिखाती हूँ। अभी जो मैंने दूसरी टिक्की जो सर्व करी है वो भी मैं दिखाऊँगी आपको।